नमस्कार दोस्तों, तो आज ऐसे आर्टिकल के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं जो सिविल सर्विस या फिर किसी स्टेट PCS की तैयारी कर रहा है उन्हीं लोगों के लिए ज़रूरी नहीं रहता है। अगर आप इस धरती पर रह रहे हैं तो आप सभी को भी जानना चाहिए कि आपको बोलने का अधिकार दिया गया है तो कहाँ तक आपका बोलने का अधिकार है, क्योंकि आप देखते हैं कि ऐसा नहीं कि आपको बोलने का अधिकार है तो कुछ भी बोलते रहिएगा। तो देखेंगे इंटरनेट तटस्थता बनाम हेट स्पीच किस संदर्भ में अभी ये चर्चा में बना हुआ है। इंटरनेट तटस्थता से तात्पर्य क्या है और इंटरनेट तटस्थता का महत्व आखिर क्या है। सोशल मीडिया से आप क्या जानते हैं, ये भी शब्द आप सुनते रहते हैं हमेशा। सोशल मीडिया हर किसी के मुंह से आता है, सोशल मीडिया पर मैं एक्टिव हूँ। तो इस पर भी बात करेंगे कि आखिर होता क्या है सोशल मीडिया, सोशल मीडिया की उपयोगिता क्या है, सोशल मीडिया का दुरुपयोग क्या है। उपयोगिता तो कम ही दिखेगी आपको, दुरुपयोग इसका कुछ ज़्यादा ही दिखेगा। हेट स्पीच से तात्पर्य क्या है और फेक न्यूज क्या है, क्या किए जाने की आवश्यकता है इन्हें सुधारने के लिए। जैसा कि आपने हाल ही में देखा है कि तीन हज़ार सॉरी तीन सौ से अधिक बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने दुनिया के सबसे बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक पर विज्ञापन देना बंद कर दिया है। ऐसा बताया गया है कि फेसबुक द्वारा सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर मौजूद घृणास्पद भाषण, संकेत, लेख आदि के विरुद्ध कोई ठोस कार्रवाई नहीं की जा रही थी। फेसबुक के ही कुछ शीर्ष अधिकारियों ने मुख्य कार्यकारी अधिकारी मार्क जुकरबर्ग के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सत्य का परीक्षण नहीं करना चाहिए, सभी विचार की आलोचना की, की भी आलोचना भी की थी। फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यह आरोप लगाया गया है कि इन पर म्यांमार पर के जो रोहिंग्या मुसलमान थे, इनके विरुद्ध अभद्र, भेदभावपूर्ण लेख, पोस्ट और वीडियो डाले गए, जिसने लोगों के मन में रोहिंग्या मुसलमानों के विरुद्ध घृणा को फैलाने में सहायता की है। संयुक्त राज्य अमेरिका में रंगभेद ब्लैक लाइव्स मैटर आंदोलन के विरुद्ध भी फेसबुक में घृणा व भेदभावपूर्ण लेख डाले गए। यहाँ सीधा सा मतलब आप निकाल लीजिए कि आप भी फेसबुक चलाते हैं, व्हाट्सअप चलाते हैं, इंस्टाग्राम भी चलाते हैं, इस तरह की कई कई तरह के आप लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं। तो आप देखते हैं कि जब आएगा हिंदू मुस्लिम का कोई मुद्दा होगा तो आपके लिए आएगा, आप तुरंत उसे फॉरवर्ड कर देंगे बिना सोचे। उसमें एक पक्ष को लेकर बड़े बुरे बुरे कमेंट लिखे होंगे, फिर भी आप बिना सोचे फॉरवर्ड कर देते हैं। तो यही तो है आपका। इसलिए फेसबुक पर आप देखते हैं कि सत्य घटना है कोई तो वो जितने जल्दी नहीं फैलेगी, आग की तरह झूठी खबर तुरंत पहुंच जाएगी।
समझ रहे हैं? तो इसी तरह की रोक लगाने के लिए बात की जा रही है। फेसबुक ने इंटरनेट तटस्थता के सिद्धांत का हवाला देते हुए कहा कि वह घृणास्पद या फिर नफरत फैलाने वाले भाषणों के विरुद्ध कार्रवाई करने या फिर उन्हें रोकने के लिए अभी तैयार नहीं है। इंटरनेट सेवा प्रदाता और फेसबुक जैसे सामाजिक मीडिया निगम विशिष्ट ऑनलाइन सामग्री को रोकने के लिए इंटरनेट को जानबूझकर ब्लॉक करने, उसकी गति को धीमा करने या फिर अतिरिक्त शुल्क शुल्क चार्ज करने के विरुद्ध हैं, क्योंकि ऐसा करना इंटरनेट तटस्थता के सिद्धांत का उल्लंघन होगा। अभी कुछ ही दिन पहले आप लोगों ने एक वीडियो देखा होगा, कहा जा रहा था कि कहीं पार्क में आपने देखा होगा कि अपने आप एक झूला था, वो अपने आप झूल रहा था, अपने आप चल रहा था। कहीं झांसी फांसी का कहीं का इस तरह का मैटर था ये। तो वहाँ कहा जा रहा था कि भूत है, ऐसा है, फिर वैसा है, ऐसी कृपा है, वैसी कृपा है, फैलाई जा रही थी। बाद में किसी मीडिया वाले ने वहाँ जाकर देखा तो वो बहुत पहले से खराब था। वहाँ के गार्ड द्वारा बताया गया कि बहुत पहले से खराब था। और क्या होता है कि वो एक बार चला के छोड़ दें तो वो चलता रहता है अपने आप। और आप समझिए कि एक बार किसी ने चला दिया, उसके बाद वीडियो बनाया, उसने डाल दिया। लेकिन मैंने देखा कि कई कई दिनों तक इस तरह की अफवाह चलती रही। तो इस तरह की आप जो झूठी खबरें होती हैं, मुझे लगता है वो जल्दी फैलती हैं। आप खुद देखते हैं, जो सत्य घटनाएं होंगी वो कम ही फैलेंगी, उसका तो पता भी नहीं चलेगा कि कहाँ क्या हुआ है। इंटरनेट तटस्थता से तात्पर्य क्या है? नेट न्यूट्रलिटी ऐसा सिद्धांत है जिसके तहत माना जाता है कि इंटरनेट सर्विस प्रदान करने वाली कंपनियां इंटरनेट पर हर तरह के डाटा को एक जैसा दर्ज दर्जा देंगी। इंटरनेट सर्विस प्रदान करने वाली इन कंपनियों में टेलीकॉम ऑपरेटर्स भी शामिल हैं। इन कंपनियों को डाटा के लिए अलग-अलग कीमतें नहीं लेनी चाहिए, चाहे वह डाटा भिन्न वेबसाइटों पर विजिट करने के लिए हो या फिर अन्य सेवाओं के लिए। ज्ञातव्य है कि वर्ष 2003 में कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्राध्यापक टिम बू द्वारा नेट न्यूट्रलिटी शब्द का पहली बार प्रयोग किया गया था। कब? 2003 में। इंटरनेट तटस्थता की अगर महत्व की बात अगर हम लोग करें तो सुगम इंटरनेट सुविधा की उपलब्धता वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का पूरक है। इंटरनेट के उपयोग पर प्रतिबंध संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन है। यहाँ आपको बता देता हूँ कि यहाँ आपको बोलने की स्वतंत्रता दी गई है आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत, लेकिन याद रखिए इस पर भी प्रतिबंध लग सकता है। ऐसा नहीं कि आपको बोलने की अब स्वतंत्रता दी गई है तो राष्ट्र के खिलाफ बोलने लगे, आपको बोलने की स्वतंत्रता दी गई है तो किसी को गाली देने लगे, तो याद रखिए, अगर इस तरह का कोई भी आपके द्वारा भाषण दिया जाता है या कोई शब्द बोले जाते हैं जो देश की अखंडता को हानि पहुंचाता है या किसी दूसरे के अधिकारों का उल्लंघन करता है, तो आपके अधिकारों पर प्रतिबंध लगाया जाएगा। ठीक है, आपके अधिकार वहां तक सीमित हैं जहां तक दूसरे के अधिकारों का हनन नहीं होता है और देश की अखंडता को कुछ, उसकी देश की अखंडता को कुछ आपके जो भी आप बोल रहे हैं उससे हानि नहीं पहुंचती है, तब तक ठीक है। जैसे ही देश की अखंडता पर आपके भाषण का प्रभाव पड़ेगा गलत, उसी समय आपके प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। कोई भी मोबाइल ऑपरेटर, इंटरनेट सेवा प्रदाता या फिर सोशल मीडिया कंपनी ऑनलाइन सामग्री उपलब्ध कराने को लेकर इंटरनेट की स्पीड से संबंधित मामलों में किसी भी वेबसाइट के साथ भेदभाव नहीं कर पाएगी। नेट न्यूट्रलिटी सिद्धांत के कारण ही कंपनियां किसी भी सामग्री को ब्लॉक ब्लॉक करने, धीमा या धीमान गति प्रदान करने जैसे कार्य नहीं कर पाते हैं। उल्लेखनीय है कि संयुक्त राष्ट्र का मानव अधिकार परिषद भी इंटरनेट व उसके सुगमतापूर्वक प्रयोग के अधिकारों, अधिकार को मौलिक स्वतंत्रता और शिक्षा के अधिकार को सुनिश्चित करने के उपकरण के रूप में मानता है। मानता है विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के संचालन में सुगम इंटरनेट सुविधा की भूमिका से इनकार नहीं किया जा सकता है। अब एक शब्द आप लोग सुनते रहते हैं, सोशल मीडिया। सोशल मीडिया आखिर ये क्या है? सामाजिक संजाल स्थल आज के इंटरनेट का एक अभिन्न अंग है। आज के इंटरनेट का एक अनम अभिन्न अंग है आपका सोशल मीडिया, जो दुनिया में एक अरब से अधिक लोगों द्वारा उपयोग किया जाता है। यह एक ऑनलाइन मंच है जो उपयोगकर्ता को एक सार्वजनिक प्रोफाइल बनाने और वेबसाइट पर अन्य उपयोगकर्ताओं के साथ सहभागिता करने की अनुमति देता है। यह पूरी प्रक्रिया सूचना प्रौद्योगिकी पर आधारित होती है, जहां विभिन्न प्रकार के सॉफ्टवेयर का उपयोग इंटरनेट के माध्यम से किया जाता है। उपयोग के बहुविविध तरीके और तकनीकी निर्भरता ने सामाजिक संजाल स्थल को विभिन्न प्रकार के खतरों के प्रति सुबोध किया है। और सोशल मीडिया पर आप देखते हैं कि आप लोग जुड़ते हैं, जैसे आप सोशल मीडिया में आप देख सकते हैं कि फेसबुक हो गया, व्हाट्सअप हो गया, इसे भी सोशल मीडिया की कैटेगरी में रखा जाता है। सोशल मीडिया की अगर उपयोगिता की बात करें तो सोशल मीडिया दुनिया भर के लोगों से जुड़ने का एक महत्वपूर्ण साधन है। इसने विश्व में संचार तथा वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को एक नया आयाम भी दिया है। आप देखते हैं कि आप सुबह आप उठे, आपको गलत कुछ लगा देश में चल रहा है, आप तुरंत लिख सकते हैं, ट्विटर कर सकते हैं, फेसबुक पर डाल सकते हैं। सोशल मीडिया उन लोगों की आवाज़ बन सकता है जो समाज की मुख्य धारा से अलग हैं और जिनकी आवाज़ को दबाया जा सकता जा रहा था।
अब आप देखते हैं कि अगर आपके साथ गलत हो रहा है, आपके अधिकारों का हनन हो रहा है, तब भी आप ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन आप ट्वीट करके कहीं भी इस तरह से सक्रिय हो सकते हैं। कई शोधों में सामने आया है कि दुनिया भर में अधिकांश लोग रोजमर्रा की सूचनाएं सोशल मीडिया के माध्यम से ही प्राप्त होते हैं। अब आपको मालूम ही तो चलता है सोशल मीडिया पर जुड़े होने के कारण कि आपके मोदी साहब क्या कर रहे हैं, अमित साहब क्या कर रहे हैं, कहाँ क्या चल रहा है। ये भी इस तरह की जो भी जानकारी होती है ये भी आपको सोशल मीडिया से ही मिलती रहती है। वर्तमान में आम नागरिकों के बीच जागरूकता फैलाने के लिए सोशल मीडिया का प्रयोग काफ़ी व्यापक स्तर पर किया जा रहा है। सोशल मीडिया के साथ ही कई प्रकार के रोजगार भी पैदा हो रहे हैं। आपने देखा होगा टिकटॉक का भी अभी कुछ बैन हो चुके हैं, उसमें भी देखा था उससे रोजगार आपके छीने गए थे। सोशल मीडिया के अगर हम लोग दुरुपयोग की बात करें तो कई शोध अभी बताते हैं कि यदि कोई सोशल मीडिया का आवश्यकता से अधिक प्रयोग किया जाए तो वह हमारे मस्तिष्क को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है, हमें डिप्रेशन की ओर भी ले जा सकता है। इसीलिए सलाह दी जाती है कि सोशल मीडिया का कम ही उपयोग करें। यह फेक न्यूज और हे, हेट स्पीच फैलाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है सोशल मीडिया। हेट स्पीच से तात्पर्य क्या है, आखिर होता क्या है हेट स्पीच? विभिन्न विभिन्न आयोग के अनुसार हेट स्पीच के अंतर्गत नस्ल, जाति, लिंग, यौन उन्मुखता आदि के आधार पर किसी समूह के खिलाफ घृणा फैलाने के कृत्य इसमें शामिल है। भय या घृणा फैलाने वाले अथवा हिंसा को भड़काने वाले भाषण का लिखित रूप में या फिर बोलकर अथवा संकेत द्वारा प्रेषित किया जाना ही हेट स्पीच है। आप देखते हैं कि जब नेता कई बार सोशल मीडिया पर उल्टे सीधे शब्द लिख देते हैं, जिससे क्या होता है कि या तो ये किसी नस्ल या फिर जाति या समूह, जाति समूह के किसी व्यक्ति को हानि पहुंचती है, यानी कि उसकी भावनाओं को ठोस ठेस पहुंचती है और इसी के तहत वो कोर्ट भी चला जाता है। तो ये है आपका, ठीक है। फेक न्यूज़ की अगर हम बात करें तो फेक न्यूज़ से तात्पर्य ऐसी खबरों से है जो पाठकों को जानबूझकर गलत जानकारी या फिर धोखा देने के लिए बनाई जाती हैं। आमतौर पर ऐसी खबरें लोगों के विचारों को प्रभावित करने के लिए बनाई जाती हैं, जो राजनीतिक एजेंडे को आगे बढ़ाती हैं और भ्रम पैदा आपके सामने करती हैं। सोशल मीडिया पर गोपनीयता की कमी होती है और कई बार आपका निजी डेटा चोरी होने का खतरा भी बना रहता है। सोशल मीडिया के माध्यम से अफवाह का तेजी से प्रसार होता है, जो हिंसक घटनाओं के रूप में समाज के सामने आता है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं कि भारत के विभिन्न क्षेत्रों में बच्चा चोरी की अफवाह के कारण कई हिंसक घटनाएं हुई थी। अभी कुछ ही दिन पहले आप लोगों ने एक सुना होगा कि कहीं कोई महिला रास्ता पूछ रही थी किसी बच्चे को, तो उसका भी मॉब लिंचिंग कर दी गई थी। सोशल मीडिया के माध्यम से सामाजिक ध्रुवीकरण में भी ध्रुवीकरण भी किया जाता है। सोशल मीडिया साइटें किसी उत्प्रेरक की भूमिका निभाने के लिए तैयार हैं। उदाहरण के लिए ट्विटर आपकी नियमित रूप से उन लोगों को अनुसरण करने के लिए प्रेरित करेगा जो आपकी दृष्टि के समान दृष्टिकोण रखते हैं। यह चुनावी लाभ हेतु लोगों का ध्रुवीकरण करने के लिए भी सांप्रदायिक अभिकर्ताओं को आवश्यक उपकरण उपलब्ध करा देता है। सोशल मीडिया के द्वारा फैली अफवाहों के कारण ही जनवरी 2020 में आपने सांप्रदायिक तनाव में हिंसक ने हिंसक रूप ले लिया था। दिल्ली की बात की जा रही है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित एल्गोरिदम जो घृणा फैलाने वाले भाषणों को फिल्टर करते हैं, स्थानीय भाषा के अनुकूल नहीं है। इसमें क्या सुधार किए जा सकते हैं, आखिर क्या करने की आवश्यकता है? विधिक सामंजस्य विधिक सामंजस्य स्थापित करना, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के दुरुपयोग को रोकने व उपलब्ध ऑनलाइन कंटेंट की जांच करने के लिए विभिन्न नियमों एवं दिशा निर्देशों में सामंजस्य स्थापित करना अत्य अत्यावश्यक है। इस प्रकार भारतीय दंड संहिता, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम और आपराधिक प्रक्रिया संहिता के तहत प्रासंगिक प्रावधानों का एकीकरण करने की आवश्यकता है। साथ ही इंटरनेट पर वायरल होने वाली घृणा या भेदभावपूर्ण लेख हो, फिर चाहे वो पोस्ट हो, फिर चाहे वो वीडियो हो, इन सभी से निपटने के लिए सूचना प्रौद्योगिकी मध्यवर्ती संस्थानों के लिए संशोधन दिशा निर्देशों को लागू किया जाना चाहिए। न्यायिक विनियमन का पालन सुनिश्चित करना। एक केस रहा है आपका श्रेया सिंघल बनाम भारत संघ। बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने ऑनलाइन का भाषण और मध्यस्थ सेवा प्रदाताओं के मुद्दों को मुद्दे को संबोधित किया। सर्वोच्च न्यायालय ने धारा छियासठ ए को यह कहते हुए कि निरस्त कर दिया कि यह इंटरनेट उपयोगकर्ताओं, कानून प्रवर्तन एजेंसियों और न्यायालयों के लिए स्पष्ट मानक तय तय करने में असफल है। सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी निर्देश दिया कि घृणा व भेदभावपूर्ण लेख, पोस्ट, वीडियो आदि को विनियमित करने की दिशा में सरकार को तेजी से कार्य करना चाहिए। अधिकांश सोशल नेटवर्किंग साइटों में साइबर दुर्व्यवहार, अन्य दुर्व्यवहारों की रिपोर्ट करने के लिए सुविधा उपलब्ध होती है। हालांकि इस, इसकी व्यवहारिक उपयोगिता के लिए जन जागरूकता और प्रशासनिक इच्छा शक्ति अत्यंत महत्वपूर्ण है। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर दायित्व सुनिश्चित करना। डिजिटल जो प्लेटफॉर्म है इन पर किसी लेखन सामग्री, वीडियो, कंटेंट को डालने के लिए शुल्क निर्धारित किया जा सकता है ताकि लेखक द्वारा डाले गए कंटेंट पर उसका उत्तरदायित्व तय किया जा सके। घृणा व भेदभावपूर्ण लेख, पोस्ट और वीडियो आदि को तेजी से प्रसारित होने से रोकने के लिए कानूनी निषेधाज्ञा बनाई जा सकती है।
अगर नियामक ढांचा स्थापित करने की बात करें तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों, मीडिया संस्थानों, नागरिक समाज और कानून प्रवर्तन इकाइयों के बीच आपसी परामर्श के साथ उत्तरदायित्व प्रसारण और संस्थागत व्यवस्था का नियामक ढांचा बनाना चाहिए। आचार संहिता का निर्माण केंद्र व राज्य सरकारों के द्वारा सामान्य रूप से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के विनियमन हेतु आचार संहिता का निर्माण भी किया जा सकता है। उदाहरण के लिए यूरोपीय संघ ने डिजिटल सिंगल मार्केट के ढांचे के अनुरूप अभद्र भाषा व कंटेंट के प्रसार को रोकने के लिए एक आचार संहिता भी बनाई हुई है। आप भी अपना योगदान दे सकते हैं कि आप भी जो भी पोस्ट देखते हैं, आप देखते हैं, फिर चाहे वो वीडियो हो, YouTube पर भी हो या कहीं भी हो, उसमें रिपोर्ट करने का ऑप्शन आपके पास आता है। अगर आपको लगता है कि ये गलत है तो आप वहाँ से रिपोर्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, लास्ट में कह सकते हैं कि हमें इंटरनेट तटस्थता के सिद्धांत को बाधित किए बिना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मौजूद अभद्र भाषा, घृणा, भेदभावपूर्ण लेख और वीडियो आदि को विनियमन नियमित करने की दिशा में काम करना होगा। विदित है कि किसी भी विनियामक ढांचे का विकास करना जितना दुष्कर हो सकता है, उतना ही दुष्कर कार्य यह सुनिश्चित करना है कि स्थापित विनियामक ढांचा लोकतंत्र में वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार की न केवल रक्षा करे बल्कि समान रूप से घृणा व भेदभाव उत्पन्न करने वाले भाषा व कंटेंट पर अंकुश भी लगाए। और आप लोग भी जब भी इस तरह की आप लोग फेक न्यूज़ देखते हैं या फिर हेट हेट स्पीच देखते हैं तो इसे आप लोग भी शेयर मत किया करिएगा, ठीक है। उसे देख लिया करिएगा कि सच्चाई कितनी है, उसी के बाद शेयर किया करिएगा, ठीक है। ये था आपका इंटरनेट तटस्थता बनाम हेट स्पीच।